नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने योटूब चैनल All Exam Guide Group पर दोस्तों मैं अजीत पांडे आप सभी का वेलकम करता हूँ आपके अपने भरूसे मन योटूब चैनल पर आज मैं आपसे 30 कॉशन्स कंप्यूटर के पूछ रहा हूँ अधिकारी बनोगे तो कंप्यूटर पर बैठ नहीं पड़ेगा तो उसके बारे में नॉलिज भी होना चाहिए और एक्जाम में भी कंप्यूटर से कई कॉशन्स पूछे जाते हैं तो क्विज पूरा खेलेगा 30 कॉशन है हर कॉशन का आंसर देने के लिए 5 सेकंड का समय मिलेगा और याद नहीं है तो सब्सक्राइब कर लिजेगा वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करेगा सबसे पहला प्रश्न यह रहा स्क्रीन पर माउस के प्रियोग के बिना केवल कीबोर्ड के प्रियोग से किसी टूल को रिबन पर से चुनने के लिए डैस कुझी को प्रेस करके आप की टिप्स को प्रदर्श्ट कर सकते हैं क्या उत्तर होगा इस कॉशन के लिए बतलाईए चलिए देखते हैं तो माउस के प्रियोग के बिना आप अल्ट की के द्वारा ऑप्शन नमबर ए अल्ट की को प्रेस करके की टिप्स प्रदर्श्ट कर सकते हैं करके भी देखेगा जितने कॉशन्स आप पढ़ रहे हैं सारे अपने घर के कंप्यूटर लैप्टॉप पर अप्लाई करके देखेगा नेक्स कॉशन देखते हैं एक लाइन ब्रेक बनाने के लिए आप इन में से क्या प्रेस करेंगे बतलाईए चले देखते हैं तो वर्ड पर काम करते हुए आपको ये कमांड देनी होगी और शिप्ट प्लस एंटर अगर आप दबाते हैं तो लाइन ब्रेक हो जाएगा नेक्स कॉशन देखते हैं क्या पुशा गया है औप्शनल फील्ड इंस्ट्रक्शन को रखने वाली वर्ड की फील्ड क्या कहलाती है राइट आंजर क्या है बतलाईए चले देखते हैं तो औप्शनल फील्ड इंस्ट्रक्शन को रखने वाली वर्ड की फील्ड जो है स्विच कहलाती है option number D यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा next question देखते हैं क्या पुश्य है business letter के आवशक घटकों की सूची में dash होते हैं क्या होते हैं बतला ये चलिए देखते हैं business letter के आवशक घटकों की सूची में data line and insight address होता ही है message भी होता है signature block भी होता है all of above option number D यहाँ पर सहीत्तर हो जाएगा ये सब ही होते हैं business letter में next question देखते हैं क्या पुश्य है ये सब आप world से related MS world से related question पढ़ रहे हो जिस पर आपको सबसे ज़्यादा काम करना पड़ेगा जब आप अधिकारी बन जाओगे तो world babe authoring tool रखता है world babe authoring tool रखता है जो आपको web page पर dash सामिल करने के लिए अनुमती देता है बतलाईए चले देखते हैं तो world babe authoring tool रखता है जो आपको web page पर dash सामिल रखने की अनुमती देता है तो ये सब आप web page पर सामिल रख सकते हैं bullets कर सकते हैं world पर अगर आप काम करते हैं तो आप बुलिट बना सकते हैं किसी भी लाइन के शुरू में hyperlink रख सकते हैं कि अगर आपने उस सब्द पर क्लिक किया तो direct net की link खुल जाएगी sound भी आप उसमें add कर सकते हैं all of above इस question के लिए सही उत्र हो जाएगा option number d की सही उत्र है next question देखते हैं कि आप उश गया है horizontal scroll bar के बाई तरफ क्या होता है right answer कहा है बतलाईए चले देखते हैं तो horizontal scroll bar के बाई तरफ view button होता है option number b इस question के लिए सही उत्र हो जाएगा next question देखते हैं पुश गया है scroll bar आप समझते हैं मान के चलो यह आपका page खुला हुआ है तो ऊपर खसकाने के लिए एक इधर पे scroll bar रगा होता है जिसको आप इधर उधर करते हो तो page इधर उधर होता है और ऊपर नीचे खसकाने के लिए bagal में scroll bar होता है जिसको आप ऊपर नीचे करते हो तो इधर उधर होता है वो कहला दे इस scroll bar next question देखते हैं क्या पुश गया है यह रहा स्क्रीन पर निमले के तुम ऐसे कौन सा आप margin बदलने के लिए प्रियोग करते हैं बतला यह चले देखते हैं तो आप अपने document की margin को बदलने के लिए option number B page setup dialogue box को open करके command देते हुए margin change कर सकते हैं next question देखते हैं क्या पुश गया है MS word में word document को email करने का तरीका क्या है बतला यह अगर आपने कोई document बनाया उसको email करना है तो क्या follow करेंगे आप चले देखते हैं तो MS word में world document को email करने के लिए आपको option number A चुनना होगा सबसे पहले office बटन पर click करना होगा then send to का option आएगा send to पर click करिए then mail recipient पर जाईए तो mail recipient पर click कर दीजे आपका document mail पर attach हो जाएगा then आप उसको send कर दीजिए अपना email address वगरा लिखकर next question देखते हैं क्या पुछ अगया है MS word की screen alignment जो सामानिता title बार के नीचे आती है वर्गी करत विकल्प प्रदारन करती है क्या मिलता है उसके नीचे आपको बतलाईए चले देखते हैं तो MS world की screen element जो सामानिता title बार के नीचे आती है वहाँ पर आपको menu बार मिलता है option number A is question के लिए सहीत्र हो जाएगा next question देखते हैं क्या पुछ अगया है वर्ड 2007 में zoom किस tab पर या किस बार पर इस्थित होता है बतलाईए चले देखते हैं तो right answer हो जाएगा A and C both यानि की view tab पर भी zoom होता है और status बार पर भी zoom होता है next question देखते हैं क्या पुछ अगया है यह रहा स्क्रीन पर dash एक छोटी horizontal line है जो एक दस्ता वेज के निशकर्ष को दरसाती है बतलाईए चले देखते हैं तो right answer हो जाएगा end mark option number B end mark एक छोटी सी horizontal line है जो एक दस्ता वेज के निशकर्ष को दरसाती है next question देखते हैं क्या पुछ अगया है चोटे वर्ग जिन्हें dash कहा जाता है किसी graphic के 4 और 6 आयत पर graphic के आयामों को बदलने के लिए इस्तिमाल किये जाते हैं उन्हें क्या कहते हैं बतलाईए चले देखते हैं तो उन्हे स्नाइजिंग हैंडल्स कहते हैं साइजिंग हैंडल्स कहते हैं option number B यहाँ पर सहीतर हो जाएगा साइजिंग हैंडल्स कहलाते हैं वो next question देखते हैं क्या पुछ अगया है यदि आप control प्लस shift प्लस F8 प्रेस करते हैं तब क्या होता है बतलाईए चले देखते हैं तो यदि आप control प्लस shift प्लस F8 प्रेस करते हैं तो option number B यहाँ पर सहीतर हो जाएगा it activate the rectangular selection next question देखते हैं क्या पुछ अगया है यह रहाँ स्क्रीन पर copyright symbol बनाने के लिए shortcut की क्या है बतलाईए चले देखते हैं तो copyright symbol अगर आपको wordpad पर बनाना है तो आप alt प्लस control प्लस C अगर प्रेस करते हैं तो copyright का एक logo बन जाता है इस तरीके से गोला रहेगा गोले के अंदर C बना रहेगा copyright का logo next question देखते हैं क्या पूश अगया है की stroke control प्लस i dash के लिए प्रयोग करते हैं बतलाईए shortcut की पूछी जाती है और यह अगर आपको पता है तो मतलब आपका भी एक प्रकार से वट पढ़ता है की हाँ भाई इसके लिए तो सारी shortcut की आती है जब आप अपना काम फटा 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 फट कंप्यूटर पर कड़ोगे shortcut की से तो सब कहेंगे की हाँ यार गजब इसको computer का knowledge है तो आपको पहले सभी normal भी पता होनी चाहिए की computer में shortcut की कैसे क्या क्या काम करती है तो यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा option number C सही उत्तर है applies italic format to select test मतलब जो भी आप text select करोगे control प्लस आई करने से italic हो जाएगा मतलब normal तो वो सीधा रहता है italic करने पर हलका सा तिरिछा हो जाएगा जो भी letter लिखा रहेगा next question देखते हैं क्या अप पुश्चा गया है निम्लिकित मेंसे kौन सी function कुंजी speller को activate कर देती है बतलाईए चली देखते हैं तो speller को activate F7 कर देती है option number C is equation के लिए सही उत्तर हो जा जाएगा spelling के लिए next question देखते हैं क्या पुश्चा गया है निमलिकेते मैंसे कौन सी शॉटकट की spelling check करने के लिए प्रियोक की जाती है बतलाईये चले देखते हैं तो right answer क्या हो जाएगा F7 स्पेलिंग check करने के लिए प्रियोक की जाती है Next question देखते हैं कि आपपुश आगे है नएया दस्तवेज बनाने की shortcut की क्या है बतला ये चलिए देखते हैं तो आप किसी भी program पर काम कर रहे हैं चाहे word हो powerpoint हो excel हो अगर आप नया window खोलना चाहते हैं तो आप control a press करेंगे तो आपको fresh नया page open हो जाएगा एक next question देखते हैं क्या पुशा गया है dash एक दस्ता वेज को खोलने का shortcut है बतला ये चलिए देखते हैं तो right answer हो जाएगा control o o से open से o बना तो control plus o अगर आप किसी भी program पर select करके किसी भी software पर जैसे support आपने excel पर select किया है और control o select कर रहे हैं आप तो इसका मतलब आप उसकी नई file खोलने को उसको computer को कह रहे है तो computer नई file दस्ता वेज नया खोल देता है next question देखते हैं आपको click करकर के खोलने की जरूत नहीं है dash एक दस्ता वेज को बंद करने के लिए प्रियोग किया जाता है normally आप cross पर click करके और बंद करते हैं अगर आपको question देखते हैं क्या पुछ अगया है दस्ता वेज को save करने के लिए कौन सी कुझियों का सही समूह है प्रियोग कौन सा करते हैं बतलाईए आप चलि देखते हैं तो save करने के लिए control प्लस S प्रियोग करते हैं option number S question के लिए सहीतर हो जाएगा next question देखते हैं बंद करने का shortcut क्या है right answer क्या है बतलाईए चलि देखते हैं तो right answer हो जाएगा alt plus F4 alt plus F4 अगर आप select करके paste करते हैं तो जो document पूरा खुला हुआ पूरा का पूरा बंद हो जाएगा direct next question देखते हैं क्या पुछ अगया है एक दस्ता वेच पर text को खोजने के लिए कौन सी कुझी का प्रियुक करोगे मान कि चलो आपने एक letter लिख दिया letter में आपको देखना है कि आपने कहा कहा अपना नाम लिखा है तो आप कैसे खोजेंगे बतलाईए चलि देखते हैं तो आप control F से letter में कोई भी word जो है वो धूर सकते हैं पूरे एक letter जो भी आपने टाइप करके रखाया उस पर एक word धूर सकते हैं जो भी आप धूरना चाहते हैं next दस्ता वेज में text को replace करने के लिए shortcut क्या है बतलाईए चलि देखते हैं तो text को replace करने के लिए control H प्रियोग करते हैं option number C इस question के लिए सही उत्तर हो जाएगा next question देखते हैं किसी page पर जाने के लिए shortcut के रूप में प्रियोग होने वाली कुंजियों का समूह क्या है बतलाईए चलि देखते हैं तो किसी page पर जाने के लिए shortcut के रूप में प्रियोग होने वाले keys का जो group है control plus G option number B इस question के लिए सही उत्तर हो जाएगा next question देखते हैं कि आपको शगया है जिस shortcut के द्वारा browser a document browse panel प्रदर्शित होने लगता मतलब इस shortcut की को आप दबाओगे तो ये लिखकर आपको सामने दिखने लगेगा तो वो कौन सा key है मतलब ये right answer क्या है चलिए देखते हैं तो right answer क्या हो जाएगा alt plus control plus home option number C browser a document browse panel show करने लगेगा अगर आप इन तीनों key को एक साथ press करते हो तो next question देखते हैं dash किसी action का undo करने का shortcut है अगर आपने कोई काम किया है आपको फिर से उसको पहले वाली स्थिति में लेकर आना है तो आप कौन सा key press करेंगे बतलाईए चलिए देखते हैं तो right answer हो जाएगा control plus Z undo का shortcut है next question देखते हैं क्या पुश अगया है dash किसी action को redo करने का shortcut है redo कैसे करेंगे आप बतलाईए ये सारी command जो है word की है आप word की कोई भी pile आज खोलो और ये सारी command आप type करकरके आप follow करकरके चेक करो आप सीख भी जाओगे याद भी कर लोगे तो यहाँ पर सहीतर हो जाएगा control plus Y option number C यहाँ सहीतर हो जाएगा next question देखते हैं क्या पुश अगया है font को बदलने की shortcut की क्या है बतलाईए चले देखते हैं font को बदलने की shortcut की है control plus shift plus F next question देखते हैं किस शॉटकट के द्वारा हम font की size को बदल सकते हैं बतलाईए चले देखते हैं तो right answer हो जाएगा option number control plus C plus माफ करेगा control plus shift plus P से हम font की size को बदल सकते हैं तो यह आपके 30 computer से related questions थे जोके exams के लिए very important है इससे पहले वाले test paper description box में link कोई माध्यम से देदिया है click करके आप बता सकते हैं word के सारे questions मैंने आपको बताए एक surprise question में आपसे पूछ रहा हूँ word पर maximum zoom और minimum zoom कितने percent तक हो सकता है check करिए बताईए search करिए बताईए नहीं बन रहा है तो सुबच 6 बजे class में आईए सुबच 6 बजे live gkgs की class होती है उससे पूछे मैं बता दूँगा surprise question का answer जरूर ढूरने की कोईश करिएगा आपको याद भी हो जाएगा प्लस आपका interest भी आपको देखेगा तो चली दोस्तों मिलते है next video में अपना ख्याल रखें चैनल पर होने वाली चारो class का time table है आप इन सभी class पर time से आ सकते हैं इससे पहले वाले videos भी जरूर देख लीजेगा वो सारे मैंने description box में link के माध्यम से देदी है link पर click करोगे आप video की playlist खुल जाएगी जो video देखना ह आप खुश रहे स्वस्त रहे मस्त रहे जहां भी रहे जवर जस रहे थैंक यू सू मच नमस्कार